ड्रामा क्वीन के नाम से होई है बिग बॉस OTT सीजन 2 में एक हसीना की एंट्री कौन है ये ये हैं पलक जी हाँ बात यहाँ पर हम कर रहे हैं पलक पुर्सवानी की जिनकी एंट्री होई है बिग बॉस OTT सीजन 2 में हैश्टेग जैसे सभी कंटेस्टेंट को दिये गए हैं वैसे ही उन्हें हैश्टेग मिला है ड्रामा क्वीन का आखिर कौन है ये ड्रामा क्वीन पलक क्या रिष्टा है इनका रूबिना दिलेक से और क्या वाकई ड्रामा क्रियेट कर पाएंगे ये उतना जितना इन्हें दिया जा रहा है या फिर जिस नाम से इनकी एंट्री हुई है बिग बॉस की घर में कई सारे सवाल हैं डामा डोल रहा है वैसे मैडम का करियर पूरी डीटेल से आपको बताएंगे यहां टीवी धमाका की इस खास रिपोर्ट में बहुत स्वागत है आपका टीवी धमाका पल लेकर हाजिर हैं आपके लिए बड़ी अपडेट पलक पुर्सवानी आखिर कौन है चलिए आपको पहले यही बता देते हैं सल्मान खान के अपकमिंग रियालिटी वेब शो पलक उसमें नजर आ रही है बिग बॉस ओटीटी सीजन टू में पलक पुर्सवानी की अगर बात करें तो वो डांस रियालिटी शो नच बली के सीजन नौ में नजर आई थी जहां पर वो नजर आई थी अविनाश तचदेवा के साथ जी हाँ अविनाश तचदेवा के साथ वो नजर आई थी अविनाश वही है जो बिग बॉस ओटीटी सीजन टू में आ रहे हैं रूबिना दिलेक के एक्स बॉइफरेंड है डांस के लावा एक्ट्रिस है वो मॉडल है फैशन डिजाइनर भी है ये रिष्टे है प्यार के शो में काम कर चुकी है बड़ी देवरानी शो में भी नजर आई थी इसके लावा कुछ वेब शोस में भी वो नजर आई है और अब वो नजर आने जा रही है विग बॉस OTT इसके अलावा पलक पुर्सवानी बड़े भाईया की दुलहनिया शो में भी दिखीती है और स्पिट्स विला सेविन में भी उनके नाम के खूब चर्चे हुए थे तो कुल मिलाकर पलक बहुत कुछ कर चुकी है लेकिन अभी तक इंडस्ट्री में वो नेम वो फेम उन्हे नहीं मिल पाया है जिसकी चाहत शायद किसी भी स्टार को या किसी भी न्यू कमर को होती है रिष्टा उनका अभिनाश के साथ रहा है और यहां दो एक साथ एक दूसरे के सामने लाने का जाहिर सी बात है सीधा ता मकसद है मसाला क्रियेट करना कितना मसाला क्रियेट होगा ये मसाला किस तरफ जाएगा क्या कुछ होगा बड़े सवाल है जो विग बॉस OTT सीजन टू के आगे बढ़ते बढ़ते इनके जवाब मिलने लगेंगे विग बॉस OTT के अगर बात करें तो कहा जा रहा है बिल्कुल अनफिल्टर्ड होने वाला है ये शो यानि कि सब कुछ होगा एकदम सामने तो देखना होगा क्या कुछ होता है विग बॉस OTT सीजन टू में वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए